आज की राशी फल में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ मीघा चंदर मैं हूँ आपके साथ प्रियांका चावला और आप देख रहे हैं NBC भारत शुरू करते हैं मीश राशी से आज आपका दिन अध्यत्तम में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकाद आपके बविश्य के लिए फायदेबन साबित होगी अपने चारो और होने वाली गती वीदियो का ध्यान रखे क्योंकि आपके काम का श्रे कोई दूसरा ले सकता है लव मीट के लिए आज का दिन खुशियां लेकर आएगा दमपात्य जीवन में खुशाली बनी रहेगी अब बात करेंगे विश्य ब्राशी के जातकों की तो आज काम का अज में साफधानी बरतने की जरुरत है छोटे स्तर पर शुरू किया गया विपार आपके लिए लापकारी रहेगा आपने जो लक्षी निर्धारित कर रखे हैं आज उनमें काफी करीब पहुँच जाएंगे आप विरोधी आपको नुकसान पहुचाने की कोशिश करेंगे लेकिन आप अपनी समझतारी से उन्हें काम्याब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज तूसरे के भरों से ना छोड़े इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरुरत है घरवालों से किसी विशे पर सला मिलेगी जो आगे चल कर आपके लिए फाइदे मन साबित होगी अब बात करेंगे मिथुन राशी के जात्कों की तो आज का दिन आपके लिए खुश्या लेकर आएगा जो लोग राजनीती के छेतर से जुड़े हैं आज उनकी समाजिक प्रतिष्टा में व्रिद्धी होगी जो लोग उच्छिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छी कॉलेज में दाखिला मिल सकता है आप मानसिक रूप से स्वास्त बने रहेंगे आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगा गूमने का प्लान बनाएंगे आपको रुपए पैसे के लेंदेन में साबधानी बरतने की जरूरत है अब बात करेंगे कर्ट राशी के जातकों की तो आज आप उर्जा से भरपूर रहेंगे आपको अपने वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग कर सकते हैं जिसमें परिवार वालों का भरपूर से योग मिलेगा आपको आपके बिजनिस में बड़ोतरी होगी समाच सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएंगी अब बात करेंगे सिंग राशी के जातकों की आज का दिन आपके लिए शानदार रहने वाला है जीवनसाती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी रिष्टे में नया पनाएगा आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कार्य कर रहे लोगों की रचनाओं की लेख की काफी जादा तरीफ की जाएगी आज व्यर्ट की बातों में उल्जने से बचे लवमेट से एक दूसरे की भावनाओं की कद्र करेंगे अचानक धन लाब होने से आपकी आर्टिक्स्तिती मजबूत होगी अब बात करेंगे कन्या राशी के जातकों की तो आज आपका दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ो का दिया हुआ सुझाव आज आपके काम आएगा बिजनिस संबंदी मीटिंग में आज आज आप सही ढंक से अपनी बात रखेंगे जीवन साती से कारेों में सयोग मिलेगा और इस राशी के चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की भी खोशिश करेंगे अब बात करेंगे तूला राशी के जात्कों की आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका श्रे किसी और को ना लेने दे बॉस आपको किसी जरूरी काम से दूसरे शहर की यात्रा पर भी बेज सकता है आप कुछ ऐसे कारेों को करने के लिए तयार रहेंगे जिने करके आप रसन होंगे दमपत्य जीवन में खुशा लियाए नया व्यापार शुरू करने में बड़े बाई का सहयोग मिल सकता है अब बात करेंगे व्रिश्क राशी के जातकों की तो आपका आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी साबदानी जरूर बढ़ते हैं आपने सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरूथ होगी जिससे आप और अधिक मेनत करेंगे इस राशी के जो लोग आक्टिंग के शेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा ओफर मिल सकता है हर प्रकार के बिजनिस डील में सफलता मिलेगी लव मेट से एक दूसरे को फार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्त के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है अब बात करेंगे धनूराशी के जातकों की तो भविश्य की योजनाय बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मारकेटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी दनलाब होने वाला है जीवन में चल रही समस्याओं का समधान निकलेगा कारे छेतर में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितिया सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्जने में पढ़ सकते हैं आपको बता दे नविवाहित दमपती में मीथी नोग जोख होगी जिससे रिष्टे में और मिठास बढ़ेगी लब मेच से एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखे रिष्टा और मजबूत होगा अब बात करेंगे मकर राशी के जातकों की तो आपका आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है किसी कारे में परोसियों का भी सायोग मिल सकता है समाज में आपकी प्रतिष्टा बढ़ेगी सपलता में आ रही दिक्कते दूर हो जाएंगी आप नए विचारों से परिपून रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वो आपको उमीद से जादा फाइदा देंगे परिवार के सबी सदस्यों में आपसी सहोध बना रहेगा लब मेट आज एक दूसरे की भावनाव को समझने की कोशिश करें तो रिष्टे में और मधुरता आएगी अब बात करेंगे कुम राश्टी के जात्कों की आपको अचानत धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यपार में आज आपको खूब तरक्की मिलेगी जीवन साती से उपहार मिलेगा लव में आज एक दूसरे से फोन पर देरात तक बात करेंगे अब बारी है मीन राशी के जात्कों की तो आपका आज का देना आपको मिली जूली प्रतिकिया देने वाला है कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आर्थिक लाप कराएंगे पिछले किये गए प्रियासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घपराने की बजाए अपनों की सला ले आपकी पुरानी बातें भूल कर आगे बढ़ने की जुरुत है जीवन साती के साथ रिष्टे में और मधुरता बढ़ेगी आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज के दिन सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को भी किसी दोस्त की मदद से नौकरी मिल सकती है आज के इस राशीफल में फिलाल इतना ही एक बार फिर मिलेंगे कल आप से एक नए राशीफल के साथ तब तक के लिए आप देखते रहिए NBC भारत नमस्कार